Mission success YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं हूं अरविंद। आज मैं आपके लिए geography का कुछ MCQ क्वेश्चन लेके आया हूं, जो आपका आने वाला एग्जाम के लिए बहुत सा फायदेमंद रहेगा। चलिए पहला क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। आपको निवेदन है वीडियो को पूरा तक देखना। चलिए पहला क्वेश्चन ये आपका रहा, Which of the following term related with a body of land surrounded by water on three side। इसका मतलब कोई भी एक लैंड है जिसको तीनों साइड से वाटर कवर करके रुका हो, उसको बोलते हैं हम पेनिनसुला। ये आपका सही आंसर भी हो जाएगा। तीनों साइड से अगर वाटर होगा इसको बोलेंगे पेनिनसुला। अगर चारों साइड से वाटर होगा उसको बोलेंगे आइलैंड। तो ये पूछा है तीनों साइड से, यानी पेनिनसुला आपका सही आंसर रहेगा। देखिए पेनिनसुला जो होता है, ये भी आपको याद रखना है, जो अरेबियन पेनिनसुला होता है, अरेबियन पेनिनसुला ये होता है वर्ल्ड का मतलब धरती का सबसे बड़ा पेनिनसुला होता है। अरेबियन पेनिनसुला ये आपका एशिया महादेश के अंदर आता है, एशिया महाद्वीप के अंदर आता है अरेबियन पेनिनसुला, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा होता है, ठीक है। और दूसरे नंबर पर आता है आपका इंडिया में है डेक्कन पेनिनसुला। डेक्कन पेनिनसुला जो है इधर आप देख सकते हैं, ये जो है पेनिनसुला इंडिया का देख सकते हैं इधर, ये ये साइड में भी आपका वाटर है, ये साइड में भी वाटर है, ये साइड में भी वाटर, मतलब तीनों साइड से वाटर है, इसलिए इसको बोलते हैं ये वाला हिस्सा को, पूरा ये वाला हिस्सा को हम बोलते हैं पेनिनसुला इंडिया, जो तीनों साइड से वाटर घिरा हुआ है। और ये होता है दुनिया का दूसरे नंबर पर पेनिनसुला रहता है, इंडियन जो डेक्कन पेनिनसुला होता है दूसरे नंबर पर। पहला नंबर पर आता है आपका अरेबियन पेनिनसुला जो इधर है, देख सकते हैं इधर रेड सी और इधर अरेबियन सी और इस साइड से पर्शियन गल्फ, मतलब तीनों साइड से पूरा वाटर कवर कर रखा है, इस साइड वाला लैंड एरिया है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं पेनिनसुला। ये सबसे बड़ा होता है, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा पेनिनसुला होता है अरेबियन पेनिनसुला, ये एशिया महाद्वीप के अंदर आता है, ठीक है, आप इधर देख सकते हैं। तो आइसलैंड क्या बोला, आइसलैंड जो होता है चारों साइड से वाटर होता है उसको आइसलैंड बोलता है। सबसे दुनिया का बड़ा आइसलैंड होता है आपका ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड जो होता है आपका सबसे बड़ा आइसलैंड होता है, ये आपको याद होना चाहिए। और आर्चिपेलिगो किसको बोलते हैं, आर्चिपेलिगो का मतलब होता है द्वीप का समूह, मतलब बहुत सारे आइसलैंड को मिलाकर एक बनता है आर्चिपेलिगो। ये दुनिया का सबसे बड़ा होता है क्या, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप का समूह होता है, यानी आर्चिपेलिगो होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। Which is the imaginary line divide India almost two equal part. India को इन इनमें से कौन सा जो इमेजिनरी लाइन है, लाटीट्यूड है, ठीक है, ये इंडिया को पूरा इक्वल दो हिस्सा में बांटा है, ये होता है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर।
ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है आपका इंडिया का बीचों बीच देकर गुजर रहा है। ये कुल आठ स्टेट के अंदर गुजरता है। ये आप देख सकते हैं इधर कौन सा वो आठ स्टेट है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है गुजरात में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, आपका छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। ये आठों स्टेट होकर आपका जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है गुजरता है इंडिया के अंदर। ये बहुत सा इंपॉर्टेंट है, ये आप सबको अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ये आपका इंडिया को दो हिस्सा में बांटता है, ये आपका रहेगा सही आंसर। एक देखिए, एक रिवर होता है, इसका रिवर को बोलते हैं माही रिवर। माही रिवर जो होता है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट करता है, दो बार काटता है, वो होता है माही रिवर। ये आपको याद रखना है। तो आपको कमेंट में बताना है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और इक्वेटर को कौन कौन रिवर ने दो बार काटते हैं। मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, ये कमेंट में बताना है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को कौन सा रिवर दो बार काटता है और इक्वेटर को कौन सा रिवर दो बार काटता है, ये आपको कमेंट में लिखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which imaginary line passes through Australia, Africa and South America continent? मतलब ये तीनों महादेश को इन, इनमें से कौन सा इमेजिनरी लाइन जो है ये जो लैटिट्यूड्स दिए गए हैं कौन कट करता है। यह आपका होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा जो होता है आपका, ये जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, अफ्रीका और साउथ अमेरिका होकर गुजरता है। आप इधर देख सकते हैं इमेज में, ये जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है साढ़े तेईस डिग्री वाला साउथ लैटिट्यूड जो होता है ये आपका साउथ अमेरिका में भी गुजरता है, इधर अफ्रीका में भी, इधर ऑस्ट्रेलिया में भी गुजरता है। और जो इक्वेटर होता है जीरो डिग्री वाला वो आपका साउथ अमेरिका भी, साउथ अमेरिका में भी मतलब जाता है और अफ्रीका में भी चलता है और कुछ पार्ट एशिया में भी चलता है आपका इक्वेटर। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आप देख सकते हैं इधर नॉर्थ अमेरिका और इधर अफ्रीका और जो एशिया के अंदर जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाता है। देखिए इसमें एक कॉमन आ गया, देखिए जो अफ्रीका महाद्वीप है, जो अफ्रीका महाद्वीप है वो तीनों जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये तीनों ये अफ्रीका में होकर गुजरता है। यह भी आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अगर देखेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है यह आपका कुल 16 कंट्री में गुजरता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है यह आपका 10 कंट्री में और इक्वेटर जो है 13 कंट्री में गुजरता है। ये कंट्री में बोल रहा हूँ। 16 होता है कैंसर और कैप्रिकॉर्न होता है 10, यानी इक्वेटर होता है 13। ये सारे का सारे चीज़ आपको याद होना चाहिए। आप इधर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
चलिए, which is an Jovian planet. देखिए जो हमारा प्लैनेट्स है, आठ प्लैनेट है, सन से लेकर पहला चार प्लैनेट को हम बोलते हैं इनर प्लैनेट और बाहर का चार तरफ बोलते हैं आउटर प्लैनेट, मतलब बीच में आता है आपका एस्टेरॉयड बेल्ट। देखिए पहला जो ये होता है आपका सन, इधर जो पहला रहता है मर्क्यूरी, उसके बाद वेनस, इसके बाद अर्थ, इसके बाद मार्स। ये चारों प्लैनेट को हम इनर प्लैनेट बोलते हैं और इनर भी बोलते हैं, इसको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट भी बोलते हैं, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट भी बोलते हैं, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, और रॉकी प्लैनेट भी बोला जाता है। ठीक है, ये पहला चार मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स को बोलते हैं इनर, टेरेस्ट्रियल और रॉकी प्लैनेट। इसके बाद आता है आपका जो एस्टेरॉयड बेल्ट इधर आता है। इसके बाद चार प्लैनेट जो होता है आपका Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, इनको हम आउटर प्लैनेट बोलते हैं और हम गैसियस प्लैनेट भी बोलते हैं, गैसियस प्लैनेट, और बोलते हैं जोवियन प्लैनेट। जो आपका क्वेश्चन में भी पूछा है, ये जोवियन प्लैनेट इनमें से कौन पूछा है, देख सकते हैं जो अर्थ, वेनस, मार्स ये सब इनर प्लैनेट में आते हैं, लेकिन जो जुपिटर है वो आउटर प्लैनेट में आता है, यानी जोवियन प्लैनेट में आता है। ये आपका सही आंसर भी हो जाएगा, Jupiter is the right answer. ठीक है, आप इधर देख सकते हैं जो सन का पहला चार ये जो है इनको हम इनर प्लैनेट, इसके बाद आता है, आता है एस्टेरॉयड बेल्ट, उसके जो बाहर का चार तरफ चार प्लैनेट को हम आउटर प्लैनेट बोलते हैं। ये जो आपका आउटर प्लैनेट यानी गैसियस प्लैनेट यानी जोवियन प्लैनेट होता है। तो जो नेपच्यून का परे पार्ट, परे वाला पार्ट को, ये वाला पार्ट को हम कुइपर बेल्ट बोलते हैं, कुइपर बेल्ट बोलते हैं, ये आपको याद रखना है। और जो आपका एस्टेरॉयड बेल्ट आता है वो मार्स एंड जुपिटर के बीचों बीच आता है। ये भी आपका क्वेश्चन बहुत बार पूछा है एग्जाम में। ठीक है, जो आपका अर्थ होता है उसको हम ब्लू प्लैनेट बोलते हैं, अर्थ को हम ब्लू प्लैनेट बोलते हैं। और जुपिटर को एक नाम दिया गया है जो रोमन और ग्रीक के हिसाब से उसको बोलते हैं lord of heavens, lord of heavens, lord of heavens बोलते हैं जुपिटर को। ये सबसे बड़ा प्लैनेट भी होता है, ये भी आपको याद रखना है। जुपिटर का जो, जो रोटेशन का स्पीड होता है सबसे ज़्यादा होता है, फास्टेस्ट होता है जुपिटर का, मतलब हर आसपास 10 घंटे में ये मतलब उसका एक रोटेशन कंप्लीट हो जाता है, यानी लगभग 10 घंटे में उसका एक बार दिन एक बार रात हो जाता है। और जो वेनस है, वेनस को हम जो हमारा ये जो morning star and evening star होता है, वेनस जो होता है हमारा मॉर्निंग स्टार इवनिंग स्टार होता है, और ये ब्राइटेस्ट भी होता है।
ब्राइटेस्ट प्लैनेट भी आपका होता है वेनस, ठीक है। और देखेंगे तो वेनस को हम और क्या बोलते हैं, हॉटेस्ट प्लैनेट भी होता है, हॉटेस्ट। क्यों? जो आपका सन का नज़दीक कौन है, आपका मर्क्यूरी है, उसके बाद वेनस है। मर्क्यूरी क्यों हॉटेस्ट नहीं होगा, वेनस क्यों होगा? इसीलिए आपको पता है वेनस के एटमॉस्फेयर के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये ज़्यादा है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है? ये होता है कि green house gas. Green house का मतलब क्या है? जो सन से आने वाला हीट को ऑब्जर्व कर लेता है, जिसके वजह से आपका जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है, उसको ग्रीन हाउस बोला, गैस बोला जाता है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये भी एक ग्रीन हाउस गैस है, ये वेनस के अंदर ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए वेनस आपका हॉटेस्ट प्लानेट होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और वेनस को हम ट्विन ऑफ अर्थ ही बोलते हैं, ट्विन ऑफ अर्थ मतलब अर्थ का जुड़वा किसको बोलते हैं? वेनस को। आपका जो मार्स है, मार्स को हम बोलते हैं रेड प्लैनेट, क्योंकि इसके एटमॉस्फेयर में ज़्यादा आयरन ऑक्साइड होता है, इसीलिए इसको रेड प्लैनेट बोलते हैं। और आपको कमेंट में बताना है ग्रीन प्लैनेट हम किसको बोलते हैं, ग्रीन प्लैनेट हम किसको बोलते हैं, ये आपको कमेंट में लिखना है। चलिए, नामदफा नेशनल पार्क ये कौन सा राज्य में है? यह आपका है अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में है। देखिए नामदफा जो है अरुणाचल प्रदेश में, इसमें ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं नामेरी से। नामेरी, नामेरी कहाँ में है, कहाँ है? ये आपका जो है नामेरी जो होता है आपका आसाम में होता है, ठीक है। आसाम में कौन सा कौन सा नेशनल पार्क है? जैसे मानस नेशनल पार्क हो गया आपका, नामेरी हो गया आपका, डिब्रू साइखोवा हो गया, डिब्रू आपका साइखोवा, साइखोवा जो है ये आसाम में होता है आपका। और एक इम्पोर्टेंट होता है जिसको बोलते हैं काजीरंगा, काजीरंगा नेशनल पार्क जो होता है ये आसाम में पाया जाता है। और एक होता है ओरांग नेशनल पार्क भी होता है, ओरांग नेशनल पार्क आपका। ये पांचों जो नेशनल पार्क है, मानस, डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, ओरांग और नामेरी, ये आसाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछता है। ये आपको सब, ये पांचों मुंह में होना चाहिए, अच्छे से याद होना चाहिए ये पांचों का नेशनल पार्क आसाम का। और राजस्थान में देखेंगे तो राजस्थान में आपका है Ranthambore national park. Ranthambore national park जो है ये राजस्थान में आता है। और एक होता है सरिस्का, सरिस्का नेशनल पार्क जो अलवर डिस्ट्रिक्ट में आता है जो राजस्थान में। और एक होता है desert national park, desert national park जो है ये जैसलमेर राजस्थान में आता है। ये होता है राजस्थान का। ये तीनों आपको अच्छे से याद होना चाहिए, Ranthambore, Sariska and desert national park. Maharashtra में आपका होता है एक जो संजय गांधी, संजय गांधी नेशनल पार्क होता है। और होता है आपका तोड़ोबा, तोड़ोबा नेशनल पार्क होता है आपका, चांदोली नेशनल पार्क होता है, चांदोली नेशनल पार्क। एक होता है पेंच नेशनल पार्क होता है, पेंच नेशनल पार्क, ये आपका महाराष्ट्र में हो गया। अरुणाचल प्रदेश में अभी बताया जो आपका नाम दफा है, इसके साथ साथ और एक आपको याद रखना है Mouling national park. Mouling national park जो है ये अरुणाचल प्रदेश में आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following planet rotate clockwise, इनमें से जो कौन सा ग्रह है जो क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मतलब ईस्ट से वेस्ट की तरफ, एंटी क्लॉकवाइज मतलब होता है आपका वेस्ट से ईस्ट तरफ, ठीक है, ये होता है एंटी क्लॉकवाइज। देखिए इसमें पूछा है आपका कौन सा प्लैनेट ग्रह जो है रोटेट क्लॉकवाइज रोटेट करता है। देखिए जितना भी प्लैनेट है दोनों प्लैनेट को छोड़कर, एक होता है वेनस और एक होता है यूरेनस, ये दोनों प्लैनेट क्या करते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं, और, और बाकी जो छह प्लैनेट रहे हैं वो आ, जो क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। तो क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, जो ईस्ट से वेस्ट के तरफ घूमते हैं, और एंटी क्लॉकवाइज क्या, जो वेस्ट से ईस्ट के तरफ घूमते हैं। ये जो वेनस और यूरेनस हैं ये दोनों क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी ईस्ट से वेस्ट की तरफ घूमते हैं। ऐसा कैसे आपको याद रखना है, जिसका लास्ट में नस लगा हो, N U S, Venus, Uranus, N U S, जिसका लास्ट में नस लगा हो वो कैसा घूमता है क्लॉकवाइज, और बाकी सब कैसे घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, चलिए next question, which among the following river, इसका आंसर सही रहेगा क्या आपका both one and two, Uranus and Venus दोनों क्लॉकवाइज घूमते हैं। एस्चुरी, इनमें से कौन सा रिवर एस्चुरी फॉर्म करता है, एस्चुरी और डेल्टा, इन दोनों में मतलब एक होता है एस्चुरी, एस्चुरी और एक होता है डेल्टा, ये दोनों आपको समझाऊंगा। देखिए जो आपका ईस्ट, एक दो टाइप का रिवर होता है, एक होता है ईस्ट फ्लोइंग, मतलब ये मान चलो आपका भारत का जो डायग्राम है, ये आपका बे ऑफ बंगाल है, इधर आपका अरबियन सी है। तो जो ईस्ट के तरफ जो नदियाँ बहते हैं उसको हम ईस्ट फ्लोइंग बोलते हैं, और जो नदियाँ वेस्ट के तरफ बह के आके अरबियन सी में गिरते हैं उसको हम वेस्ट फ्लोइंग रिवर बोलते हैं। देखिए डेल्टा कौन सा रिवर, कौन कोई कौन सा रिवर जो डेल्टा फॉर्मेशन करता है और कौन सा रिवर आपका एस्चुरी फॉर्मेशन करता है। ईस्ट फ्लोइंग वाला जो आके बंगोप सागर में गिरते हैं, बे ऑफ बंगाल में गिरते हैं, ईस्ट फ्लोइंग वाला वो डेल्टा फॉर्मेशन करते हैं, और जो, जो अरबियन सी में यानी वेस्ट फ्लोइंग वाला होते हैं वो एस्चुरी फॉर्म करते हैं। डेल्टा क्या होता है, एस्चुरी क्या होता है। देखिए जिधर मिट्टी नरम होगा, मिट्टी ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, उधर जब मान चलो ये आपका इधर देखिए ये आपका जो है बंगोप सागर है, इधर मान चलो कोई ईस्ट फ्लोइंग वाला नदी आ रहा है, नदी जब आ, मिलता है समुद्र के पास वो फैल जाता है। क्यों फैल जाता है? इधर का मिट्टी नरम होने के कारण नदी जब सागर के साथ मिलता है वो फैल जाता है, इसको बोलते हैं हम डेल्टा। लेकिन ये ईस्ट ईस्ट फ्लोइंग वाला, ईस्ट फ्लोइंग रिवर वाला ये करते हैं डेल्टा फॉर्मेशन। लेकिन मान चलो जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर वाला करते हैं, ये कोई रिवर बह रहा है आके अरबियन सी में गिर रहा है, ये फैल नहीं पाता है, डायरेक्ट आके समुद्र के साथ मिल जाता है। क्यों? इधर का जो मिट्टी है, पहाड़ी इलाका है, ज़्यादा पत्थर वाला मिट्टी होता है, बहुत स्ट्रांग मिट्टी होता है, इसलिए नदी को फैलने नहीं देता। तो वो क्या करता है, आके डायरेक्ट समुद्र में मिल जाता है, इसको बोलते हैं हम एस्चुरी। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा आप अभी बता सकते हैं। जो गोदावरी नदी है, गोदावरी आपका आके बे ऑफ बंगाल में गिरता है, ये आपको सबको पता है। ये कावेरी भी आपके बे ऑफ बंगाल में गिरता है, माने ये ईस्ट फ्लोइंग हो गया, ये भी ईस्ट फ्लोइंग हो गया। आपका गंगा जो है उत्तराखंड से निकल कर आके ये भी बे ऑफ बंगाल में गिरता है। लेकिन तपी जो है ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर होता है, ये अरबियन सी में आके गिरता है। तो इधर का साइड जो वेस्टर्न घाट वाला साइड, ये पत्थर वाला एरिया होता है, पहाड़ी वाला एरिया होता है। इधर जब नदी सागर को मिलता है, अरबियन सी से मिलता है, फैल नहीं पाता है, ये बनाता है एस्चुरी। ठीक है, ये क्या बनाता है? एस्चुरी। तो आपका सही आंसर रहेगा तपी। जो गोदावरी नदी है, <clears throat> थोड़ा इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। जो गोदावरी नदी है, इस ये निकलता है त्र्यंबकेश्वर से, त्र्यंबकेश्वर से, त्र्यंबकेश्वर से निकलता है। ये कहाँ पर? नासिक में आता है। नासिक कहाँ? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र त्र्यंबकेश्वर नासिक से निकलता हुआ ये आता है, महाराष्ट्र से निकलकर ये आता है आपका तेलंगाना में जाता है, उसके बाद आंध्र में जाता है, उसके बाद आपका बे ऑफ बंगाल में लास्ट में गिर जाता है। ये आपका गोदावरी। गोदावरी को हम जो दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा भी बोलते हैं, बूढ़ा गंगा भी बोलते हैं। ये आपका जो पेनिनसुलर इंडिया का सबसे बड़ा नदी भी होता है गोदावरी, और इंडिया का दूसरे नंबर पर। ठीक है। और इसके बाद जो कावेरी है, इसके बारे में इसको जो है ये कर्नाटक से निकलता है, जो आपका वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट है, इस इधर से निकलकर कर्नाटक से निकलकर होता है, ये जाता है तमिलनाडु के अंदर जाता है, तमिलनाडु के बाद ये आके फिर आपका बे ऑफ बंगाल में गिर जाता है कावेरी। देखिए गोदावरी को बोलते हैं दक्षिण गंगा गंगा और वृद्ध गंगा, बूढ़ा गंगा। लेकिन कावेरी को बोलते हैं दक्षिण भारत की गंगा, गंगा ऑफ साउथ इंडिया, इसको बोलते हैं दक्षिण गंगा। लेकिन कावेरी को बोलते हैं क्या? दक्षिण भारत की गंगा बोलते हैं। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए।
इसके बाद आपका तपी अभी बोला, तपी जो है आपका जो वेस्ट वेस्ट फ्लोइंग रिवर होता है, तपी रिवर जो है आपका वेस्ट फ्लोइंग रिवर होता है, एस्चुरी फॉर्मेशन करता है, ठीक है। और गंगा जो है आपका उत्तराखंड में निकलता है, जो गंगोत्री ग्लेशियर जो है गोमुख से निकलता हुआ ये उत्तराखंड से आकर उत्तर प्रदेश में जाता है। उत्तर प्रदेश के बाद आपका गंगा जो है जो झारखंड बिहार से होकर बिहार बिहार उसके बाद जाता है झारखंड, उसके बाद ये वेस्ट बंगाल से गिरता है, उसके बाद एक जाके आप ये बे ऑफ बंगाल पे मिल जाता है आपका गंगा रिवर। उत्तराखंड, उसके बाद यूपी, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, उसके बाद बांग्लादेश में भी घुसता है, बांग्लादेश के बाद ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाता है गंगा नदी। गंगा नदी का लेंथ होता है 2525 किलोमीटर, ये दुनिया इंडिया का सबसे लंबा नदी होता है, ठीक है। गंगा नदी जो है ये भागीरथी, भागीरथी एंड अलकनंदा, अलकनंदा जो है ये मिलकर बनाते हैं गंगा नदी। ये कहाँ पर मिलते हैं? ये बोलते हैं देवप्रयाग में, देवप्रयाग में ये दोनों मिलते हैं, भागीरथी और अलकनंदा मिलकर बनाते हैं गंगा रिवर, ठीक है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The city Ayodhya situated in the river bank of which river. ये अयोध्या जो है ये आपका सरायू रिवर के पास है, सरायू रिवर, सरायू रिवर के किनारे है अयोध्या सिटी। आपका गोमती है लखनऊ के अंदर, लखनऊ के जो किनारे आपका गोमती, गोमती नदी के किनारे आपका लखनऊ का शहर है। आपका जो कोसी नदी है इसको सरो ऑफ, सरो ऑफ बिहार बोलते हैं और सरो ऑफ इंडिया भी बोला जाता है आपका कोसी रिवर को, ये आपको याद रखना। कोसी जो निकलता है नेपाल से निकलता हुआ आता है इंडिया को, नेपाल से आकर बिहार में घुसता है, बिहार से अंदर नेपाल, नेपाल से आकर बिहार के अंदर घुसता है इंडिया को, और उसके बाद गंगा में मिल जाता है आपका कोसी रिवर। इसको सरो ऑफ जो Bihar and sorrow of India भी बोला जाता है। गंगा जो है आपका पता है, गंगा जो आपका जिधर एक फेमस मेला लगता है जिसको बोलते हैं जो आपका कुंभ मेला, हरिद्वार, हरिद्वार के किनारे, ये गंगा नदी के किनारे हरिद्वार है। और एक इलाहाबाद जो है जिसका नाम अभी हालांकि चेंज कर, कर दिया गया, प्रयागराज कर दिया गया, ये होता है गंगा जमुना और सरस्वती का संगम स्थल, ठीक है। तो गंगा नदी गया। Indira Gandhi canal draws water from which river. जो इंदिरा गांधी कैनाल है ये कौन सा रिवर से जो वाटर लेता है? ये आपका सही आंसर रहेगा सतलज एंड बीज रिवर से। ये दोनों रिवर से इंदिरा गांधी कैनाल जो है वाटर लेके आपका राजस्थान का जो वेस्टर्न वाला साइड को पानी लेता है ये सतलज और बीज रिवर से, आपको याद रखना है। इधर डायग्राम में भी आप देख सकते हैं जो इंदिरा गांधी कैनाल ये, ये है, ये जाके जो राजस्थान का वेस्ट वाला साइड को ये पानी लेता है, कहाँ से? सतलज और बीज रिवर से, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
Talpatti island dispute, water dispute मतलब नहीं, वाटर डिस्प्यूट नहीं, ये जो तालपति एक आइलैंड है, द्वीप है, ये किन किन देश के देश के साथ झगड़ा हुए हैं ये इसके, इसको लेकर। जो तालपत्ती आइलैंड है ये इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में कंट्रोवर्सी है, डिस्प्यूट है। ठीक है, ये आपको अच्छा सा किस क्वेश्चन है, ये आप देख सकते हैं जो तालपति आइलैंड है, इधर है तालपति आइलैंड, ये बांग्लादेश इसको मानता है, इंडिया वो उसके ऊपर अधिकार भी देता है, इसलिए तालपति जो आइलैंड है ये बांग्लादेश और इंडिया के बीच में कंट्रोवर्सी है। ठीक है, आज था इतना ही, आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना और एक दो दोस्तों को भी शेयर करना, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत परिश्रम परिश्रम होता है। अगर आपका लाइक कमेंट शेयर नहीं आएगा तो मेरे को ऊर्जा अच्छे से नहीं मिलेगा। Thank you. चलिए पहले इसके बाद में वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय Bharat। Thank you for watching.